हारा हूँ बाबा, पर तुझ पे भरोसा है, जीतूँगा एक दिन, मेरा दिल ये कहता है। मेरे माझी बन जाओ, मेरी नाव चला जाओ, बेटे को सांवरिया तुम गले लगा जाओ। हारा हूँ बाबा, पर तुझ पे भरोसा है, जीतूँगा एक दिन, मेरा दिल ये कहता है। सबसे पहले तो सभी को जय श्री श्याम। और खाटू वाले श्याम जी का जो दरबार है, आज पूरी दुनिया में विश्व विख्यात हो रहा है। उसी के चलते रुड़की में भी हर साल ये भव्य आयोजन होता है और मुझे आने का मौका मिलता है। रुड़की वाले सच में बड़े भक्त हैं राम जी के, श्याम जी के। मैं जब भी यहाँ आता हूँ, लगभग पंद्रह बीस हज़ार भगत रहते ही रहते हैं। तो ये बड़े सौभाग्य की बात है और स, जिस प्रकार से उत्तराखंड के नौजवान जुड़ रहे हैं ना भक्ति से, ये बहुत बड़ी बात है। देखिए, ये भगवान के नाम की शक्ति है और वो एनर्जी मेरी नहीं, वो पंडाल में बैठे उस हर भक्त की है जो प्रभु से वो एनर्जी लेने आया है। और मैं बचपन से ही ऐसा गाता आ रहा हूँ, तो मेरा स्टाइल भी वो बन गया है और मेरा पैशन रहा है, क्योंकि प्रोफेशन से ज़्यादा भजन गाना मेरा पैशन है, ताकि अपने मन की तसल्ली के लिए सबसे पहले मैं गाता हूँ, फिर बात की बात है।
सर आप क्या कहेंगे?
देखिए, मैं मेरी मेरा जो बचपन है बहुत गरीबी में कटा और मैंने मुझे याद है जब मैं दूसरी तीसरी क्लास में होता था तो अपने गली के बच्चों को दो बोरी बिछाकर और हनुमान जी की एक तस्वीर लगाकर भजन करता था, हनुमान चालीसा करता था। तो मुझे लगता है कि आज जब हर चीज़ इतनी महँगी हो गई है तो जो झुग्गी झोपड़ी में लोग रहते हैं, भगवान पर अधिकार तो उनका भी है, मुझे सुनने वाले तो वो भी हैं। कहीं ना कहीं वो भी भजन सुन के कहते होंगे कि हम भी कन्हैया मित्तल को बुलाएँ या हम भी बाबा का दरबार लगाएँ, तो इतना ह्यूज नहीं हो सकता। तो मैंने नियम बनाया कि हाँ, हमें जाना चाहिए झुग्गी झोपड़ी में। और अभी मैंने पंजाब के राज्यपाल से भी, माननीय गवर्नर साहब से भी कहा कि राजभवन के दरवाजे भी झुग्गी झोपड़ी वालों के लिए खुलने चाहिए। और जैसे अयोध्या में राम मंदिर के लिए पूरी दुनिया इंतज़ार कर रही है बाईस जनवरी का, तो उससे पहले एक कार्यक्रम गवर्नर हाउस में भी होना चाहिए। तो आप देखिए, चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेटर के पंजाब के राज्यपाल जी ने उन, उस, उस बात की सराहना की और बहुत जल्दी गवर्नर हाउस में भी झुग्गी झोपड़ी के बच्चों के साथ हम भजन संध्या करेंगे।
दूसरा भजन आने वाला है।
बिल्कुल हमने अभी तैयार किया है, बहुत जल्दी आपको सुनने को मिलेगा। उसका टैगलाइन होगा, भगवाधारी छा गए, राम तंबू से महलों में आ गए।
कब तक आ जाएगा सर ये?
ये आपको जनवरी के फर्स्ट वीक में सुनने को मिलेगा और बहुत ही शानदार इस पर काम किया है।
और मुझे लगता है कि अयोध्या राम मंदिर के लिए ये सबसे ग्रैंड भजन निकल कर आएगा, क्योंकि इसके अंदर जो हमने बीट्स दिए हैं, जिस तरीके से इसका संगीत दिया है, शब्द दिए हैं, राम से बड़ा कोई नाम नहीं है, अयोध्या से बड़ा कोई धाम नहीं है। तो मुझे लगता है कि नौजवानों को वो पसंद आएगा और उसको देखिए, अभी हमने बैक टू बैक हमारे नए भजन रिलीज़ हो रहे हैं। अभी हमने अयोध्या के राजा रिलीज़ किया था, बहुत प्यार मिला लोगों का, मिल रहा है और उसके अंदर जो हम हमारी भावना थी वो लोगों तक पहुंच रही है। रोज़ एक नया भजन हम लोग लिखते हैं, बल्कि अभी भी हम लोग ऊपर चढ़ने लगे तो मैं भजन लिख रहा था, इसीलिए गाड़ी में मुझे समय लग गया बैठे बैठे। तो ऐसा नहीं है कि 24 में क्या होगा कि आप मुझसे हफ्ते के लिए पूछ सकते हैं कि अगले हफ्ते कौन सा नया भजन होगा, क्योंकि मैं खुद लिखता हूँ, खुद ही उसका संगीत की कोशिश करता हूँ कंपोज कंपोज करने की। तो बहुत सारे भजन हैं जो आने वाले समय में सुनेंगे। देखिए, मैंने पहले भी भजन सरकारों के लिए नहीं गाया, ना मैं गाता, लेकिन हाँ अब गाऊंगा। उसका कारण ये है कि जो लोगों की चेतना जगी है, आप देखिए सनातन के प्रति राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, यहाँ छत्तीसगढ़ में, यहाँ बीजेपी नहीं जीती, यहाँ सनातन जीता, लोगों की भावनाएं जीती। आप उत्तराखंड में देखिए, धामी जी जिस प्रकार से कार्य कर रहे हैं, अवैध फॉरेस्ट के अंदर जिस प्रकार से मस्जिदें मज़ारें बना दी जाती हैं बिना सोचे समझे, उसको लिए कार्य करना, तो ये कहीं ना कहीं आगे बढ़ता है। हरिद्वार की आप आज पोजीशन देखिए कि हिंदुओं का सबसे बड़ा धाम है, लेकिन वहाँ पर भी हिंदुओं की कमी है, बाकी धर्म के लोग ज़्यादा हैं। तो इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि आ, हमारे धाम ही जब जब हरिद्वार जिस प्रकार मुसलमानों को मक्का मदीना जाकर उनको आ, उनके भगवान मिलते हैं, हम हिंदुओं को तो हरिद्वार में जाके सब कुछ मिलता है, तो हमारे हिंदुओं की तादाद तो वहाँ और ज़्यादा होनी चाहिए बल्कि। तो उसके चलते हुए जो कार्य हो रहे हैं सरकारों के अंदर, सनातन लोग पहचान रहे हैं कि हमें किसको आगे लाना चाहिए, तो बहुत बड़ी बात। देखिए, उत्तराखंड देवभूमि है और यहाँ की हवा जो है वो उसके अंदर भोलेनाथ का कहते हैं कि रंग रहता है। मैंने दो लाइनें लिखी थी कि पूरे भारत में पूरे भारत में भोलेनाथ के साथ तू ठंड देख ले, आजा तुझे मैं दिखा दूं, तू मेरा उत्तराखंड देख ले। तो <laughs> ये हम लोग कुछ ना कुछ मन के अंदर, क्योंकि हम लोग तो कलाकार हैं, कुछ ना कुछ लिखते रहते हैं। तो उत्तराखंड के युवाओं को बस यही संदेश दूंगा कि जिस प्रकार से नशा आज हर स्टेट के अंदर बढ़ रहा है, उस पर आप नकेल कसें, और सिर्फ आप अगर नहीं करते तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। आप उनकी जानकारी भी दो जो कर रहे हैं, ताकि उस कैंडल को, उस उस पूरे प्रोजेक्ट को पकड़ा जा सके और हम सब की भागीदारी राष्ट्र के लिए, देश के लिए हम सुनिश्चित कर सकें।